Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 25th of May 2023। तो गाइस आज है तारीख 25 मई 2023 और है थर्सडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट CurrentAffairs बनेंगे उन सभी CurrentAffairs को हम यहाँ पर डिटेल से डिस्कस करेंगे। ये वीडियो UPSC और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो चलो शुभ आरंभ करते हैं। बट आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, हर रोज़ मॉर्निंग में राइट टाइम 5 बजे आपको ये वीडियो इसी चैनल पर मिल जाता है। तो आज कौन कौन समय पर वीडियो में प्रेजेंट हो चुका है नीचे लाइव चैट में ज़रूर से मेंशन करना। इस लेक्चर में हम लोग मेजरली Indian Express के ऊपर फोकस करते हैं। इसके साथ साथ बाकी सारे इंपॉर्टेंट सोर्सेज जैसे कि PIB, down to earth, live mint के न्यूज़ आर्टिकल्स को भी प्रॉपर बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन के साथ में कवर करते हैं। इस लेक्चर का जो एंड है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको मिस मत करना। अगर आप उसको मिस करते हो तो एक काफ़ी बड़ी मिस्टेक करने वाले हो, क्योंकि इस पूरे लेक्चर के कंटेंट के ऊपर बेस्ड आपको लास्ट में एक टेस्ट दिया जाता है। उस टेस्ट को अटेम्प्ट करना, जो भी आपका स्कोर आएगा उसको नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना, एक कॉन्फिडेंस आपके अंदर आता हुआ नजर आएगा। बाकी इस लेक्चर का जो PDF वगैरह है वो चाहिए तो उसके लिए आपने टेलीग्राम पर जाना है, वहाँ पे जाके सर्च बॉक्स में लिखना है Deepak Yadav Education UPSC, आपको ये टेलीग्राम चैनल मिलेगा। यहाँ से आप डेली बेसिस पे इस लेक्चर के PDF को डाउनलोड कर पाओगे। और अगर आप मेरे साथ में पर्सनली जुड़ना चाहते हो तो उसके लिए इंस्टाग्राम पे जा सकते हो, वहाँ पे जाके फिर से आपने लिखना है Deepak Yadav Education, मेरा प्रोफाइल मिलेगा जहाँ पे 12,000 से ज़्यादा लोग ऑलरेडी जुड़ चुके हैं। आप भी मेरे साथ में पर्सनली जुड़ सकते हो। Now start करते हैं सेशन को। काफ़ी सारे आर्टिकल्स हैं जिसको हम टू the point examination के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करेंगे। कम समय में ज़्यादा कंटेंट के साथ में आपको टेस्ट की प्रैक्टिस भी मिल जाती है इस पर्टिकुलर वीडियो से। सबसे पहला टॉपिक है जोरावर टैंक के बारे में। तो ये जो टैंक है इसको तैयार किया जा रहा है, इस वजह से ये न्यूज़ में है। न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि हमारे जो defence research and development organisation यानी कि DRDO के जो सीनियर ऑफिशियल्स हैं उन्होंने हाल ही में बोला है कि जो ये लाइट टैंक जोरावर है ये साल के अंत तक ट्रायल के लिए रेडी हो जाएगा। और इसका ट्रायल किया जाएगा कहाँ पर, जो इंडिया चाइना का बॉर्डर है, जो वहाँ पे पहाड़ी इलाका है, एग्जैक्टली वहीं पर इसका ट्रायल करने वाले हैं। उसको लेकर सारी चीज़ें रेडी हैं, इस वजह से यहाँ पर इसको न्यूज़ में कवर किया गया है। तो ये तो हो गई न्यूज़। अब यहाँ से एग्जामिनेशन में क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, आपसे डायरेक्टली क्वेश्चन बन सकता है जोरावर टैंक को लेकर। ठीक है, तो जोरावर टैंक एक इंडिजीनियसली डिज़ाइन और डेवलप्ड लाइट टैंक है। एक ऐसा टैंकर हम लोगों ने बनाया है जो कि हमने अपने देश में ही डिज़ाइन भी किया है और डेवलप भी किया है। अब डेवलप किसने किया है? ये बेसिकली DRDO है, defence research and development organisation. और इन्होंने अकेले ये काम नहीं किया है, इन्होंने लार्सन एंड टूब्रो के साथ में मिलकर कोलेब्रेशन करने के बाद में इसको तैयार किया है। इस टैंकर के अपने आप में फीचर्स हैं, जैसे कि अलग अलग जो जोग्राफिकल एरियाज़ है वहाँ पर ये ऑपरेट कर सकता है, चाहे कोई हाई ऑल्टीट्यूड का एरिया हो, है ना, चाहे कोई पहाड़ी इलाका हो, चाहे कोई आइलैंड वाली टेरिटरीज हो, सभी जगह पे आराम से यहाँ पर ये टैंक चल सकता है।
प्लस इन केस अगर कोई इमरजेंसी आ जाती है या फिर कोई ऑपरेशनल सिचुएशन है, क्योंकि ये एक लाइट टैंकर है, इसका वज़न भी इतना ज़्यादा नहीं है, तो इस वजह से हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको तुरंत ही वहाँ पे तैनात कर सकते हैं, तुरंत डिप्लॉयमेंट किया जा सकता है जब भी कोई इमरजेंसी सिचुएशन होती है। तो इसमें सारी की सारी मॉडर्न टेक्नोलॉजीज़ का यूज़ किया गया है, जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ड्रोन इंटीग्रेशन, ये सारी चीज़ें इसमें देखने को मिलेंगी। इसका वज़न 25 टन से भी कम है। अच्छा, इसको नाम जोरावर क्यों दिया गया है? जोरावर इसलिए दिया गया है क्योंकि जोरावर एक मिलिट्री जनरल का नाम है। नाम क्या था उनका? जोरावर सिंह कालरिया। ये वो व्यक्ति हैं जिन्होंने जम्मू के राजा गुलाब सिंह के अंडर में सर्व किया था। ये बात है 19th century की। और जोरावर सिंह जी को ही सम्मानित किया जाता है इनकी जीत के लिए। इन्होंने यहाँ पर जो हिमालयाज़ के अंदर अपनी जीत हासिल की थी उसी के लिए यहाँ पर इनको सम्मानित किया जाता है। और वो जीत केवल हिमालयाज़ में नहीं थी, लद्दाख, तिब्बत, बल्तिस्तान, स्कादरू सभी जगह पर आपको ये देखने को मिलेगी। आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। अगले आर्टिकल को आप जीएस पेपर नंबर 3 एनवायरनमेंट वाले सेक्शन से लिंक कर पाओगे। इस प्रकार से स्पीशीज़ के बारे में क्वेश्चन बन जाता है। तो कॉम्ब जेली एक प्रकार का एनिमल कह लो या फिर इनवर्टिब्रेट एनिमल कह लो। एक इनवर्टिब्रेट एनिमल मतलब इसकी कोई रीढ़ की हड्डी नहीं होती है। इस प्रकार से यहाँ पे आपको एक कॉम्ब जेली नज़र आती है। तो हाल ही में एक स्टडी है, वो स्टडी कंडक्ट की गई है और उस स्टडी के बेसिस पर बताया गया है कि जो ये कॉम्ब जेलीज होती हैं ना, इनको टेनोफोर्स के नाम से जानते हैं। ठीक है, टेनोफोर्स इसका साइंटिफिक नेम है। ये कहीं ना कहीं जो पहला एनिमल था उसी का ही क्लोज रिलेटिव है, ऐसा यहाँ पर बताया जाता है। तो इसी वजह से जो कॉम्ब जेली है वो थोड़ा बहुत न्यूज़ में है। तो मैं आपको एकदम टू the point बात बता रहा हूँ, यानी कि अगर यहाँ से कोई क्वेश्चन बन जाता है तो ऐसा ना लगे आपको कि हाँ यार मैंने कुछ ऐसा पढ़ा नहीं था न्यूज़ में। देखो न्यूज़ में था तो थोड़ा बहुत आइडिया आपने ज़रूर से होना चाहिए कॉम्ब जेली क्या है। तो कॉम्ब जेली बेसिकली एक मैरीन इन्वर्टिब्रेट है, समुद्र में पाया जाने वाला इन्वर्टिब्रेट जिसकी रीढ़ की हड्डी नहीं होती है। इसका साइंटिफिक नेम टेनोफोरा है। उसके बाद काफ़ी सुंदर सी आपको ये दिखाई पड़ेगी, जैसा ये लग रहा है ओवल शेप में आपको ये पूरा एनिमल देखने को मिलेगा, यानी कि इस प्रकार का शेप यहाँ पर इसका नज़र आता है। उसके बाद में 8 रोज़ आपको देखने को मिल जाएंगी कॉम्ब की तरह। इसका नाम कॉम्ब जेली क्यों रखा गया? कॉम्ब मतलब तो कंघी होती है या कंघा होता है, है ना। तो बेसिकली होता क्या है कि अगर आप यहाँ पे इस कॉम्ब जेली का स्ट्रक्चर देखोगे तो ये लाइन से आप ये जो देख पा रहे होंगे, एक जो रो है, ऐसे कई सारी रोज़ आपको नजर आ रही होंगी। एक रो ये है, एक रो ये है, एक रो ये है और एक रो आपको ये देखने को मिलेगी। ये कंघे की तरह लग रहा है, कॉम्ब की तरह लग रहा है। तो इसी के बेसिस पर यहाँ पे क्या होता है, इसका नाम हमने कॉम्ब जेली रख दिया है। ठीक है, तो जैसा मैंने बोला है कि अलग अलग रोज़ यहाँ पर कॉम्ब की तरह दिखाई पड़ती हैं। प्लस जब ये कॉम्ब जेली पानी के अंदर तैरती है तो तैरते क्या होता है, यहाँ से जो कॉम्ब की रोज़ हैं वो कहीं ना कहीं लाइट को प्रोड्यूस करती हैं, एक रेनबो जैसा इफेक्ट देखने को मिलता है। आप ऐसा देख सकते हो जब स्विम करती है ये कॉम्ब जेली तो इस प्रकार से जो ये कॉम्ब वाला हिस्सा आपको दिख रहा है रंग बिरंगी सा, एक रेनबो जैसा जो इफेक्ट है वो यहाँ पे नज़र आ रहा है। ठीक है, अब यहाँ पर ये टेनोफोर्स वाली प्रजाति की है। तो कुछ टेनोफोर्स ऐसे होते हैं जो कि ब्रैकिश वाटर में रहना पसंद करते हैं। ब्रैकिश वाटर मतलब खारा पानी, नमकीन पानी में रहना ज़्यादा पसंद करते हैं।
लेकिन ज़्यादातर यहाँ पर ये मैरीन हैबिटेट्स में रहते हैं, समुद्र के अंदर पाई जाते हैं टेनोफोर्स वाली सारी प्रजातियाँ, ये आपने ध्यान में रखना है। तो कॉम जेली के बारे में इतना क्लियर हुआ। अब आपसे सवाल बन सकता है कॉम जेली कहाँ पे पाई जाती है? तो आप देखोगे दुनिया भर में जितने भी हमारे ओशन है, जो भी समुद्र है, लगभग सभी जगह पर ये पाई जाती है। खासकर समुद्र के अंदर जो सरफेस वाटर होता है, सतह पर ये देखने को मिलती है। और ज़्यादातर यहाँ पे जो बेज, लगून या दूसरे कोस्टल वाटर होते हैं वहाँ पर भी ये देखने को मिल जाती है। ये जिंदा कैसे रहती है, इसकी ईटिंग हैबिट्स क्या हैं? तो ये कार्निवोरस है, ध्यान रखना है, यानी कि जो छोटे छोटे प्लैंक्टोनिक एनिमल्स होते हैं उसको ये खाने का काम करती है कॉम जेली। तो कॉम जेली के बारे में कुछ बेसिक सी इन्फॉर्मेशन है कि एग्जामिनेशन में क्वेश्चन आए तो ऐसा ना लगे कि भाई ये कुछ हटकरी टॉपिक पूछ लिया या सिलेबस क्या है यहाँ पे, या करंट में नहीं था, तो ये करंट में है इस समय, ठीक है। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। अगले आर्टिकल को भी आप लोग GS paper number 3 environment section से लिंक कर पाओगे। बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व के बारे में डिस्कशन किया जा रहा है। तो टाइगर रिजर्व में हमेशा जो लोकेशन है वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है, जैसा मैं आपको बता रहा हूँ। इन वीडियोस के माध्यम से आपके बहुत सारा एनवायरनमेंट का सेक्शन कवर हो जाता है। एनवायरनमेंट से कई क्वेश्चन आते हैं, आपको पता है हर साल, और एनवायरनमेंट का डायनेमिक पोर्शन होता है, लोग परेशान होते हैं एनवायरनमेंट कहाँ से कवर करें। और मैं आपको बता रहा हूँ ऑनेस्टली इस वीडियो के अंदर में मेरा फोकस होता है हर एक चीज़ को यहाँ पर टैकल करना, लेकिन एनवायरनमेंट की चीज़ें ज़्यादा मिलती हैं तो मैं वो सब चीज़ें भी इंक्लूड कर देता हूँ। तो हुआ क्या है, बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व के अंदर में टाइगर का एक बच्चा जो है डेड पाया गया है, ठीक है, वो मर चुका है, इंजरीज हैं उसकी बॉडी के ऊपर, इस वजह से यहाँ पर डेथ हुई है। तो इसी वजह से यहाँ पर बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व जो है रिसेंटली न्यूज़ में था, टाइम्स ऑफ इंडिया के अंदर आर्टिकल छपा हुआ था। तो ये जो बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व है कहाँ पर है? पहली चीज़ मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में स्पेशली जो उमरिया डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर आपको ये देखने को मिलेगा। मध्य प्रदेश की लोकेशन देखें तो ये इंडिया का मैप है, बीचों बीच आपको ये मध्य प्रदेश देखने को मिलेगा। कैपिटल भोपाल हो गई। मध्य प्रदेश के साथ में कई सारे स्टेट्स हैं जो कि बाउंड्रीज़ को शेयर करते हैं। फॉर एग्जाम्पल राजस्थान है, उत्तर प्रदेश है, छत्तीसगढ़ है और नीचे आपको महाराष्ट्र देखने को मिलेगा और इधर वेस्टर्न साइड में आपको गुजरात भी देखने को मिल जाएगा। तो काफ़ी सारे स्टेट्स जो कि बाउंड्रीज़ को शेयर करते हैं मध्य प्रदेश के साथ में। तो ये जो बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व है ये विंध्या हिल्स पे फैला हुआ है पूरी तरह से। जो विंध्या पहाड़ी है वहाँ पर आपको ये टाइगर रिजर्व भी देखने को मिलेगा। इस बांधवगढ़ को नेशनल पार्क भी बोला जाता है क्योंकि इसको नेशनल पार्क डिक्लेयर कर दिया गया था 1968 में और टाइगर रिजर्व इसको बाद में डिक्लेयर किया गया है 1993 में। इसका जो नाम है बांधवगढ़ ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है। कहाँ से आया है? इसका नाम आया है हिलॉक से। हिलॉक क्या होता है? छोटी पहाड़ी कह सकते हो या लोकल लैंग्वेज में हम टीला बोलते हैं ना, उस प्रकार से आप कह सकते हो। हुआ ये, उस एरिया का यहाँ पर एक छोटा सा पहाड़ी है बांधवगढ़ की, तो उसी के नाम से यहाँ पर लिया गया है, जो कि यहाँ पर बोला जाता है कि ये जो नाम है ये राम जी ने दिया था अपने ब्रदर लक्ष्मण जी को, ताकि यहाँ पर वो लंका पर जो है ध्यान रख रहे थे ना, तो उसके बेसिस पर उन्होंने ये नाम अपने भाई को दिया था लक्ष्मण जी को। तो ये जो नाम है बांधवगढ़, संस्कृत में इसका मतलब होता है ब्रदर्स फोर्ट, भाई का किला।
तो वहीं से बेसिकली ये नाम लिया गया है, थोड़ा बहुत यहाँ पर ध्यान में रखना, कुछ भी क्वेश्चन बन सकता है तो आप आराम से हैंडल कर पाओ। दूसरा, बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में आप देख पाओगे रॉयल बंगाल टाइगर्स पाए जाते हैं। रॉयल बंगाल टाइगर सबसे ज़्यादा देखने को मिलेंगे। प्लस टाइगर की पॉपुलेशन अच्छी खासी यहाँ पर प्रेजेंट है। उसके बाद यहाँ पे कौन कौन से प्रकार के पेड़ पौधे पाए जाते हैं, इसको ज़्यादा ध्यान में रखने की आवश्यकता नहीं है। कौन कौन से एनिमल्स पाए जाते हैं, तो थोड़े बहुत एनिमल के बारे में ध्यान रखना, जैसे कि जो बड़े बड़े प्रीडेटर्स हैं। बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में टाइगर भी हैं, लेपर्ड भी हैं, वाइल्ड डॉग भी हैं, वोल्फ भी हैं, जैकल भी हैं। इस प्रकार के जो सारे जानवरों की स्पीशीज़ है वो यहाँ पर नज़र आती हैं। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं दोस्तों। अगले आर्टिकल पर बढ़ने से पहले मेक श्योर करना वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर देना। एक टारगेट है हमारा 2000 प्लस लाइक्स का, आप उसको अचीव करवा सकते हो तो एक छोटा सा काम तो कर ही सकते हो, इतना ज़रूर कर देना, ठीक है। यहाँ पे बात की गई है टांडेम सोलर सेल्स के बारे में। अब देखो, आपने सोलर पैनल तो ज़रूर से देखा होगा, है ना, इस प्रकार का सोलर पैनल जिससे हम क्या करते हैं, जो सन की एनर्जी होती है उससे इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करने का काम करते हैं, और ये सोलर पैनल्स का मेन काम होता है, ठीक है। इस पर सन की रेज पड़ेंगी, इलेक्ट्रिसिटी में उसको बदलने का काम करेगा। अब क्या होता है, सोलर पैनल्स बनते हैं इस प्रकार से छोटे छोटे सोलर सेल्स से। इन छोटे छोटे सोलर सेल्स को अगर हम जोड़ दें तो इस प्रकार से देखो, ये एक सोलर सेल है, इसको जोड़ दें तो यहाँ पर ये सोलर मॉड्यूल बन जाता है, और सोलर मॉड्यूल को जोड़ दें तो यहाँ पर पूरा का पूरा एक सोलर सिस्टम बन जाता है, है ना। ये आपने ध्यान में रखना है। तो इन्हीं सोलर सेल्स की हम बात कर रहे हैं। इनमें भी एक स्पेशल कैटेगरी आ चुकी है, टांडेम सोलर सेल्स। तो एक साउथ कोरियन कंपनी है, इन्होंने हाल ही में अनाउंस किया है कि दुनिया का सबसे पहला सोलर सेल ऐसा तैयार करेंगे जो कि होगा perovskite silicon tandem solar cell. Perovskite silicon tandem solar cell. अभी तक आपने सिलिकॉन सोलर सेल्स के बारे में सुना होगा, लेकिन यहाँ पर ये पेरोव्स्काइट और टैंडेम क्या है, इन दोनों चीज़ों को हम लोग यहाँ पर समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो टांडेम सोलर सेल को समझने से पहले मैंने आपको ये बताया सोलर सेल्स क्या होते हैं। छोटा सा पीस आपको दिखाई पड़ रहा है, इसको जोड़ दें तो सोलर मॉड्यूल बनता है, सोलर मॉड्यूल को जोड़ दें तो छोटे छोटे स्पेसेस में आप देख पा रहे होंगे, तो ये हमारा पूरा सोलर सिस्टम बन जाता है। तो सोलर सेल्स को अगर हम साइड से देखें, इधर की साइड से अगर देखना चाहें तो कुछ इस प्रकार से ये नज़र आता है। इसमें कई सारे मटेरियल होते हैं, एन टाइप का मटेरियल, बीच में आप देख पा रहे होंगे पीएन जंक्शन मटेरियल, लास्ट में आपको पी टाइप का मटेरियल नज़र आएगा। और यहीं पर क्या होता है, इससे जो सन की रेज है उसका यूज़ करके हम लोग इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करते हैं इस पैनल के माध्यम से। तो सोलर सेल्स का स्ट्रक्चर आपने देख लिया है। तो टेंडेम सोलर सेल्स कौन से होते हैं? ऐसे सोलर सेल जिसमें काफ़ी सारी एक के ऊपर एक अलग अलग लेयर्स बनी हुई होती हैं, ठीक है। It consist of solar cells on top of each other. इस प्रकार के सेल्स होते हैं और सेल्स की लेयर्स बनी हुई होती हैं। और यहाँ पे अलग अलग प्रकार के आपको टेंडेम सेल्स देखने को मिल जाएंगे, है ना, जिनका अलग अलग ग्रुप बनाया जा सकता है उनके मटेरियल के ऊपर बेस्ड करके। मतलब मटेरियल जैसा होगा उसी के डिपेंडेंस के ऊपर में क्या होगा, इनका अलग अलग ग्रुप बनाया जाता है। जो टांडेम सेल्स होते हैं ये पूरा स्टैक देखने को मिलेगा पीएन जंक्शंस का, मैंने आपको बताया इस प्रकार से यहाँ पर सोलर सेल में आपको अलग अलग लेयर देखने को मिलती है, पीएन जंक्शन ये देखने को मिल जाएगा। तो PN junction का पूरा स्टैक यूज़ किया जाता है इस सेल के अंदर में, जो कि बनाया जाता है सेमीकंडक्टर से। ठीक है, इससे क्या होता है, सोलर सेल की जो एफिशिएंसी है, उसका काम करने का तरीका है, वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो जाता है, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। तो सोलर सेल्स कई प्रकार के होते हैं, जैसे आप देख पाओगे एक सिलिकॉन सेल होता है। सिलिकॉन सेल में जो ऊपर आपको देखने को मिलेगा ये इलेक्ट्रोड ग्रिड होता है, है ना। फिर उसके बाद में इस प्रकार से अलग अलग लेयर्स होती हैं, anti reflection coating, thin N type silicon layer, P type silicon layer, इस प्रकार की लेयर्स होती हैं। एक होता है पेरोव्स्काइट सेल। पेरोव्स्काइट सेल जो होता है इसमें मेटल बैक कंटेंट आपको देखने को मिलेगा। उसके अलावा इलेक्ट्रॉन इंटरफेस लेयर, ऐसे अलग अलग प्रकार की, फिर बाद में पेरोव्स्काइट AB into 3 करके ABX3 करके आपको लेयर देखने को मिल जाती है। ऐसे ही जो टैंडम वाले सेल होते हैं इनमें ऊपर आप देख पाओगे एक ट्रांसपेरेंट इलेक्ट्रोड का यूज़ किया गया है, नीचे यहाँ पर पेरोव्स्काइट सोलर सेल का यूज़ किया गया है, तो पेरोव्स्काइट भी है इसमें, और उसके बाद टनल जंक्शन भी है, सिलिकॉन सोलर सेल भी है। इस प्रकार से यहाँ पर इन चीज़ों का यूज़ किया गया है। इससे क्या होता है कि जो हमारा सोलर सेल है उसकी जो एफिशिएंसी है, काम करने का तरीका है, वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो जाता है। सवाल यह है कि जो पेरोव्स्काइट का यूज़ किया गया है इसमें, वो पेरोव्स्काइट है क्या? ये एक ऐसा मटेरियल आपको देखने को मिलेगा जिसका जो स्ट्रक्चर है वो क्रिस्टल की तरह नज़र आता है, कुछ इस प्रकार से। यही है पेरोव्स्काइट, जो कि क्रिस्टल की तरह यहाँ पर इसका स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा। जैसा हमारा मिनरल कैल्शियम टाइटेनियम ऑक्साइड होता है, वो इसी प्रकार का पेरोव्स्काइट भी देखने को मिलेगा। पेरोव्स्काइट का जो कंपाउंड है, ये इसका केमिकल फॉर्मूला आप देखोगे तो ABX3 यहाँ पर केमिकल फॉर्मूला है, जिसमें A और B जो है ये कैटायंस को रिप्रेजेंट करते हैं और जो X है वो बेसिकली यहाँ पर एक एनायन को प्रेजेंट करता है, जिनका बॉन्ड बना हुआ है साथ में। ये इतनी गहराई में जाने की आवश्यकता नहीं है, यहाँ पे ऐसा कुछ चीज़ पूछे जाने वाली नहीं है, बट ध्यान रखना पेरोव्स्काइट क्या है, एक प्रकार का ऐसा मटेरियल जिसका क्रिस्टल वाला स्ट्रक्चर आपको ये नज़र आता है। और ये कहाँ कहाँ पे पाया जाता है ये सवाल आपसे बन सकता है, डेफिनेटली बन सकता है, क्योंकि ऐसे कई सवाल बने हैं। तो पेरोव्स्काइट क्रिस्टल्स को आप कई जगह पर देखोगे, जो अल्ट्रासाउंड की मशीन होती है, मेमोरी चिप्स होती हैं, है ना, चिप होते हैं जो आपके फ़ोन में, उसके अलावा सोलर सेल्स के अंदर भी आजकल इसका यूज़ होना स्टार्ट हो चुका है। ठीक है, क्लियर हो गया। आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे। अगले आर्टिकल को आप GS paper number 2 education वाले सेक्शन से लिंक कर पाओगे। स्टार्स प्रोग्राम के बारे में बात करेंगे। स्टार्स की फुल फॉर्म है strengthening teaching learning and results for states, ये इसकी यहाँ पर फुल फॉर्म है। हुआ क्या है कि हाल ही में जो हमारी मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन है और वर्ल्ड बैंक है, ये दो अलग अलग बॉडीज़ हैं। तो हमारा यहाँ पर शिक्षा मंत्रालय और दूसरी तरफ यहाँ पर विश्व बैंक, ये जो वर्ल्ड बैंक है, दोनों ने मिलकर क्या किया है, एक प्रकार का वर्कशॉप को ऑर्गेनाइज़ किया है। और वो वर्कशॉप किस चीज़ को लेकर है, स्कूल टू वर्क ट्रांजिशन को लेकर। ये जो पूरा इवेंट रखा गया था वो इसी स्टार्स प्रोग्राम के अंडर में रखा गया था मुंबई में, इस वजह से स्टार्स प्रोग्राम न्यूज़ में आ चुका है। ठीक है, बात क्लियर हो गई। तो ये जो पूरा इवेंट हुआ है ना इस प्रोग्राम के अंडर में, इसको को चेयर किया है हमारे स्कूल एजुकेशन के सेक्रेटरीज़ ने, उसके बाद में साथ ही साथ में स्किल डेवलपमेंट एंड एंटरप्रेन्योरशिप ने। मतलब कि जो school education, skill development and entrepreneurship, वो जो पूरी बॉडी है उसके सेक्रेटरीज़ ने यहाँ पर क्या किया है, इस पूरे प्रोग्राम को यहाँ पर चेयर किया है। बात क्लियर हो गई जो इवेंट रखा गया था। स्टार की फुल फॉर्म आपको बता ही चुका हूँ, strengthening teaching learning and results for states करके यहाँ पर इसका ये पूरा का पूरा फुल फॉर्म है। इस प्रोजेक्ट को सरकार लेकर आई थी अक्टूबर 2020 में, ताकि यहाँ पर इसको इम्प्लीमेंट किया जा सके as a centrally sponsored scheme. Centrally sponsored scheme मतलब होता है कि किसी पर्टिकुलर स्कीम को लागू करने के लिए केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों थोड़ा थोड़ा पैसा खर्च करेंगी और उसके बाद यहाँ पे इस पर्टिकुलर स्कीम को लागू करेंगी। तो ये जो स्कीम है ये काम कर रही है 2021 से ही और इसका टारगेट है कि आने वाले 5 सालों तक यानी 2024-25 तक अपना काम पूरा कर सके। स्टार प्रोजेक्ट को यहाँ पे इम्प्लीमेंट किया जा रहा है department of education and literacy के अंदर। मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन जो है वो भी यहाँ पे काम कर रही है। यानी कि देखो आपसे पूछा जाएगा कि ये जो स्टार्स प्रोजेक्ट है ये कौन से डिपार्टमेंट के अंडर में काम कर रहा है, तो वो department of school education and literacy है। लेकिन आपसे पूछा जाएगा कि कौन से मिनिस्ट्री के अंदर में, ऐसे मिनिस्ट्री को लेकर कई सवाल बनते हैं, तो ऑब्वियसली बात है एजुकेशन की बात हो रही है तो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंडर में ये काम करता है। लेकिन सवाल बन जाए कि इसको पैसा कौन दे रहा है, क्योंकि कोई भी स्कीम को लागू करने के लिए, चलाने के लिए पैसा लगता है। तो फाइनेंशियल सपोर्ट कहाँ से आ रहा है, तो वर्ल्ड बैंक की साइड से फाइनेंशियल सपोर्ट आ रहा है। दूसरी चीज़ आपसे पूछी जा सकती है जो ये स्टार प्रोग्राम है इसको कहाँ कहाँ पर इंप्लीमेंट किया है, तो 6 अलग अलग राज्य हैं जहाँ पर इसको लागू किया गया है। हिमाचल प्रदेश, महाराष्ट्र, ओडिशा, राजस्थान, मध्य प्रदेश और केरला। इन स्टेट्स को यहाँ पर कह सकते हो ये जो स्कीम है इसके बेनिफिट मिल रहे हैं, या जो स्कीम्स यहाँ पर इंप्लीमेंट की जा रही है ताकि जो क्वालिटी है एजुकेशन की उसको और ज़्यादा इंप्रूव किया जा सके। हमारा जो समग्र शिक्षा प्रोग्राम है ना एजुकेशन की क्वालिटी को बढ़ाने का, उसी में से यहाँ पर कह सकते हो एक छोटा सा कॉन्सेप्ट जो है ये निकाल कर रखा है, जहाँ पर मेन मकसद है कि हम डायरेक्टली सपोर्ट दे सकें स्कूल एजुकेशन सिस्टम को ताकि एजुकेशन को और ज़्यादा बढ़ावा मिल सके। तो जो मेन फोकस है स्टार्स प्रोग्राम का वो बेसिकली हमारे नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के गाइडलाइंस के थ्रू मिलता जुलता है, यानी जो हमारी नई शिक्षा नीति है ना 2020 की, उसके साथ में मिलकर यहाँ पर यह पूरा जो स्टार प्रोग्राम है वो काम करता है। इस पूरे प्रोजेक्ट का मेन मकसद है कि कुछ और दूसरे दूसरे जो इनिशिएटिव्स हैं सरकार के उनके ऊपर भी फोकस करना, जैसे PME Vidyalaya, foundation literacy numeracy mission, national curricular pedagogical framework for early childhood care and education. तो इन सब चीज़ों के ऊपर भी फोकस करने का काम करता है, क्योंकि हम लोग फोकस कर रहे हैं आत्मनिर्भर भारत अभियान की तरफ। तो आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत स्टार प्रोजेक्ट का मेन काम है एजुकेशन को काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस करना, इम्प्रूव करना। तो स्टार प्रोग्राम क्या है, I hope guys आप लोग यहाँ पर समझ चुके होंगे, आपसे सवाल बन सकते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं, विंग्स इंडिया 2024। यहाँ पर भी एक इवेंट की चर्चा की जा रही है। ये खबर न्यूज़ में क्यों है पहले हम लोग यहाँ पर समझ लेते हैं। तो हाल ही में जो हमारा मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन है, वो मंत्रालय जो कि हमारे पूरे एयरलाइन को, एयरलाइन जो हमारे एयरपोर्ट्स हैं, एयरलाइंस हैं, उन सबको हैंडल करने का काम करता है। तो मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन ने क्या किया है, recently Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry के साथ में कोलैबोरेट किया है। इनके साथ में कोलैबोरेट करने के बाद में एक इवेंट रखा है विंग्स इंडिया 2024 2024 का। यहाँ पर यह इवेंट होने वाला है। अब 2024 लोग बोला है तो ऑब्वियसली बात है 2024 में ही ये इवेंट होगा, लेकिन इसको ऑर्गेनाइज कर दिया गया है। कब होगा? अगले साल जनवरी 2024 में। तो मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन पहली बॉडी जिसके बारे में पता होना चाहिए, दूसरा एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया, तीसरा हमारा है Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry. तीनों बॉडी के बारे में बताऊंगा, प्रीलिम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये तीनों बॉडी ने मिलकर क्या किया है, विंग्स इंडिया 2024 का जो अपकमिंग एडिशन है वो रखा है। जनवरी 2024 में ये एडिशन होगा और ये एशिया का लार्जेस्ट कमर्शियल, जनरल और बिजनेस एविएशन इवेंट होने वाला है, जो कि होगा हैदराबाद का जो पोर्ट है बेगमपेट पोर्ट, वहाँ पे ये होने वाला है। ठीक है, अब जिन बॉडीज़ के बारे में हमने बात की थी उन बॉडीज़ के बारे में फटाफट डिस्कस करते हैं। पहले हम बात करेंगे Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry के बारे में। तो FICCI को बनाया गया था 1927 में, एक non governmental not for profit organisation है, प्लस एक काफ़ी बड़ी और बहुत पुरानी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन कह सकते हो भारत के अंदर में यह है। ये है ना इंडिया के जो बिजनेस हैं, उसके बाद जो इंडस्ट्रीज़ हैं, उनकी आवाज़ बन के ये काम करता है। ये इंडस्ट्री की जो आवाज़ है, उनके व्यूज़ हैं, इंडस्ट्री को लेकर क्या क्या चिंताएं हैं, वो देश के सामने लाने का काम करता है। उसके बाद दूसरी बॉडी है एयरपोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया। इस बॉडी को एक पार्लियामेंट के कानून के थ्रू लेकर आया गया था और वो कानून आया था 1 अप्रैल 1995 में। और एयरपोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया को बनाया गया है पुरानी वाली दो बॉडीज़ को आपस में मिलाकर, जैसे National Airport Authority of India and International Airport Authority of India, दोनों को मर्ज करके सीधा बना दिया AAI airports authority of India. इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि जो इंडिया में एयर कार्गो होता है, यानी कि जो सामान होता है इधर से उधर जो हवाई जहाज़ के माध्यम से पहुंचाया जाता है, तो कहीं ना कहीं उसको यहाँ पे प्रॉपर मैनेज करना, एयर कार्गो टर्मिनल्स को बनाना, वहाँ का डेवलपमेंट करना, वहाँ का प्रॉपर मैनेजमेंट करना, ये सारा काम इसका होता है। तो जो भी हमारा एयर कार्गो है उसको इंटरनेशनल लेवल पर, डोमेस्टिक एयरपोर्ट्स पर प्रोसेसिंग करने के लिए हम लोग इस बॉडी का AAI का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। इसको भी आप एनवायरनमेंट के सेक्शन से लिंक कर पाओगे। यहाँ पे बात की जा रही है कौंदनिया वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में। आपसे रिसेंटली मैंने बोला था कि द हिंदू के वीडियो में ज़रूर से इसको एक बार मैप में देख लेना, नहीं देखा होगा तो कोई बात नहीं, आज आपको क्लियर हो जाएगा इसके बारे में। हुआ क्या है, हाल ही में जो जंबो हैं इन एलिफेंट का सेंसस हुआ है, इनकी गिनतियाँ की गई हैं कौंदिया वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अंदर में। इस वजह से कहीं ना कहीं यहाँ पर ये न्यूज़ में बना हुआ है। तो कौंदिया वाइल्ड लाइफ सेंचुरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ इसकी लोकेशन, तो ये आंध्र प्रदेश के अंदर है, चित्तूर डिस्ट्रिक्ट के अंदर में। अब ये चित्तूर डिस्ट्रिक्ट कहाँ पर है ये आप देखो, सॉरी आंध्र प्रदेश कहाँ पर है इसमें मैं आपको दिखाता हूँ। ठीक है, अब डिस्ट्रिक्ट देखने के लिए आपको पूरा यहाँ पर मैप देखना पड़ेगा आंध्र प्रदेश का, उसमें आपको डिस्ट्रिक्ट्स नजर आएंगे। वैसे आप यहाँ पे इंडिया के मैप में देखोगे तो आंध्र प्रदेश यहाँ पर है। आंध्र प्रदेश के साथ में कौन कौन से राज्य हैं जो कि बाउंड्रीज़ को शेयर कर रहे हैं, तो नॉर्थ में ओडिशा है, छत्तीसगढ़ है, तेलंगाना है, कर्नाटका है और फिर इधर आपको नीचे देखने को मिल जाएगा तमिलनाडु। ठीक है, ये सारे स्टेट्स हैं। उसके अलावा इधर आपको बराबर में बे ऑफ बंगाल भी नज़र आएगा। तो आंध्र प्रदेश में है कौंदनिया वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। ये इकलौती सेंचुरी है जहां पर आप कह सकते हो एशियन एलिफेंट्स बहुत ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं। इस राज्य की बात कर रहा हूँ, आंध्र प्रदेश में जो सबसे ज़्यादा एशियन एलिफेंट्स देखने को मिलेंगे या इकलौती जगह जहाँ पर एशियन एलिफेंट्स पाए जा रहे हैं तो वो है कौंदनिया वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। ये सेंचुरी प्रोजेक्ट एलिफेंट के अंडर में आती है, जहाँ पर मेन मकसद है कि हम एलिफेंट्स की सुरक्षा कर सकें। यहाँ पे एक नदी देखने को मिलेगी रिवर कायगल और दूसरी नदी है रिवर कौंदनिया। तो इसी कौंदनिया नदी के ऊपर से ही जो नाम है इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का वो नाम पड़ा है। तो रिवर कायगल और रिवर कौंदनिया वो इसी सेंचुरी से बहती हैं, यह भी आपने ध्यान में रखना है। उसके अलावा कौन से जानवर, कौन से पेड़ पौधों की प्रजातियां पाई जाती हैं वो हर एक टाइगर रिजर्व या नेशनल पार्क के साथ में मैंने लिख देता हूँ, आप चाहो तो पढ़ सकते हो, बट यहाँ पे कोई पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। अगला आर्टिकल थोड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको आप जीएस पेपर नंबर 1 के पॉइंट ऑफ व्यू से लिंक कर पाओगे। बात कर रहे हैं हम लोग पश्मीना सर्टिफिकेशन सेंटर के बारे में। एक सर्टिफिकेशन सेंटर ओपन किया जा रहा है, उसका उद्घाटन हो चुका है। तो जो हमारे यूनियन मिनिस्टर हैं उन्होंने हाल ही में पश्मीना सर्टिफिकेशन सेंटर का उद्घाटन कर दिया है। कहाँ पर किया है? देहरादून के अंदर, उत्तराखंड में। ठीक है, तो इस वजह से ये न्यूज़ में है। अब ये सेंटर का क्या काम है ये सब कुछ हम डिस्कस करेंगे। तो देहरादून में बेसिकली जो wild life institute of India है ना, वहीं पर इस सेंटर का भी उद्घाटन किया गया है, पश्मीना सर्टिफिकेशन सेंटर। ये सेंटर कहीं ना कहीं आत्मनिर्भर भारत को और ज़्यादा बढ़ावा देगा। इसमें हम लोग क्या करेंगे कि जो पश्मीना प्रोडक्ट्स होते हैं, अब पश्मीना प्रोडक्ट्स मतलब आपने पश्मीना वूल के बारे में सुना होगा, जो ये गोट होती है ना, पश्मीना वाली जो गोट होती हैं, ये शीप भेड़ें जो होती हैं, इनके शरीर पर जो ये बाल आपको दिख रहा है, इससे यहाँ पर पश्मीना वूल बनता है, इसी से पश्मीना शॉल बनाए जाते हैं। ठीक है, ये वाली गोट हो गई। उसके अलावा चांगथांगी गोट जो हो गई स्पेशली, है ना, उसके शरीर से जो बाल निकाला जाता है उससे यहाँ पर क्या होता है, पश्मीना शॉल को बनाया जाता है। पश्मीना शॉल बहुत फेमस है, है ना, तो वो चांगथांगी गोट से बनता है। और चांगथांग एक कम्युनिटी आपको पता है लद्दाख में रहती है, वो कम्युनिटी भी यहाँ पर ये पश्मीना गोट का जो बाल है वो निकालती है, उसको यहाँ पर वूल में बदलती है और उस वूल का यहाँ पर यूज़ किया जाता है। तो जो भी शॉल पश्मीना वूल से बनते हैं, पश्मीना वाले ऊन से बनाए जाते हैं, उनको हम लोग शाहतूश शॉल का एक ऑल्टरनेटिव मानते हैं। अब जो शाहतूश शॉल होता है ना, वो तिब्बतन एंटीलोप से बनाए जाते हैं। तो ये देखो ध्यान रखना, पश्मीना जो शॉल बनते हैं वो चांगथांगी बकरे से बनते हैं, चांगथांगी गोट, जिसका साइंटिफिक नेम है कैपरा एगिग्रस हिरकस, ये इसका साइंटिफिक नेम है। लेकिन जो शाहतूश वाले जो शॉल होते हैं वो बनते हैं तिब्बतन एंटीलोप से। तिब्बतन एंटीलोप के बारे में आप जानोगे तो वैसे ये जो आपको ये पश्मीना गोट दिख रही है, इसी प्रकार का तिब्बतन एंटीलोप भी आपको देखने को मिल जाता है। रिसेंटली यहाँ पर तिब्बतन एंटीलोप न्यूज़ में था, ये बात आपने ध्यान में रखनी है। ठीक है, तो जो भी इस ऊन से सामान बनता है, शॉल बन गया और भी बहुत सारे प्रोडक्ट्स बन गए, वो प्रोडक्ट प्योर बने हैं या नहीं, मतलब प्योर उसी वूल से बने हैं या नहीं बने, उसको सर्टिफिकेशन करने का काम करेगा ये pashmina certification centre. I hope आप अब इस चीज़ को समझ गए होंगे।
इसके लिए एक अलग से बॉडी है एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल। तो export promotion council for handicrafts ने क्या किया, wild life institute of India के साथ में कोलैबोरेट किया। इन दोनों ने साथ में मिलकर इस पश्मीना सर्टिफिकेशन सेंटर को बनाया है। ठीक है, अपने उन मेंबर्स के लिए जो कि पश्मीना वाला ट्रेड करते हैं, व्यापार करते हैं। तो इस सेंटर को बनाने के पीछे का पर्पज़ यही है कि जो पश्मीना के प्रोडक्ट्स का व्यापार हो रहा है वो सही से हो सके, वहाँ पे हम प्योरिटी को मेंटेन कर सकें, ऐसा ना हो यहाँ पर किसी दूसरे जानवर का वूल यूज़ हो रहा हो, ऐसा जानवर जो कि इंटरनेशनल मार्केट में बैन है, है ना, उसका आप वूल यूज़ नहीं कर सकते हो, या फिर वो क्रिटिकली इंडेंजर्ड कैटेगरी में, तो ऐसा भी कई बार होता है, है ना। तो यानी कि कुछ ऐसे फाइबर्स होते हैं जो कि बैंड होते हैं लेकिन उनका भी यूज़ हो जाता है इसके अंदर में, तो वो चेक करना कहीं उनका यूज़ तो नहीं हो रहा है इसमें। तो बिल्कुल प्योरिटी को चेक करके कि हाँ बिल्कुल शुद्ध बना हुआ है और उसी चीज़ से बना हुआ है, तब जाके यहाँ पे क्या होगा, इसका हम इंटरनेशनल मार्केट में पहुँचा सकते हैं, क्योंकि इसको एक प्योरिटी का सर्टिफिकेशन मिल गया है। तो प्योरिटी का सर्टिफिकेशन देने का काम इसी बॉडी का है। ठीक है, बात क्लियर हो गई। अब जैसे मैंने बोला कि wild life institute of India में ही यहाँ पर ये सर्टिफिकेशन ओपन किया गया है। तो ये क्या है, ये जो बॉडी है इसको 1982 में देहरादून में बनाया गया था। एक ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूट है, ठीक है, खुद से डिसीजन लेने का काम करता है। इस बॉडी को मैनेज किया जाता है ministry of environment forest and climate change के through. Wild life institute of India का मेन काम है जो हमारा पूरा जंगल है उसका यहाँ पर मैनेजमेंट करना, उसको लेकर रिसर्च करना, बायोडाइवर्सिटी, एंडेंजर्ड स्पीशीज़, कुछ ऐसी प्रजातियाँ जो बहुत खतरे में है, वाइल्ड लाइफ पॉलिसीज़ हो गई, management, climate change, eco development, उसको लेकर यहाँ पे बहुत सारी रिसर्चेस करने का भी ये काम करता है। ठीक है, पश्मीना शॉल क्लियर हो गया, ये सब चीज़ें समझ में आ गई। यूपीएससी ने 2014 में ऐसे ही एक प्रश्न पूछ लिया था। प्रश्न क्या था, with reference to Changpa community of India consider the following statements. Changpa community को लेकर तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं, बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट, चांगपा कम्युनिटी वाले लोग उत्तराखंड में रहते हैं। दूसरा स्टेटमेंट, चांगपा कम्युनिटी वाले लोग पश्मीना गोट्स जो होती हैं उनको पालते हैं और उनसे यहाँ पर जो वूल है, ऊन है, वो बनाते हैं। थर्ड स्टेटमेंट, ये जो कम्युनिटी वाले लोग हैं इनको शेड्यूल्ड ट्राइब्स की कैटेगरी में रखा गया है। खैर अभी मैंने आपको बताया था चांगपा कम्युनिटी क्या करती है, चांगथांगी गोट को पालते हैं, है ना, जिसको हम लोग पश्मीना गोट भी बोलते हैं, उसी से शॉल बनाए जाते हैं, ऊन बनाया जाता है। तो कहीं ना कहीं जो चांगथांग कम्युनिटी है ये उत्तराखंड में नहीं रहती है, लद्दाख वाले रीजन में रहती है। तो पहला स्टेटमेंट तो हो जाता है वैसे ही गलत, दूसरा स्टेटमेंट सही है, ये तो हमने पता है। पहला गलत है और इधर पहला गलत है तो ये वाला हट गया, बी वाला और डी वाला भी हट गया। दूसरा सही है, ये हमने पता है, तो दूसरा वाला तो यहाँ पर आपको बी में देखने को मिलेगा। तो हमारा ऑप्शन नंबर बी, दूसरा और तीसरा ये सही है, क्योंकि ये जो कम्युनिटी है ये शेड्यूल्ड ट्राइब्स की कैटेगरी में भी आ जाती है। ठीक है, आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। अगले आर्टिकल में इंडियन नेवल शिप घड़ियाल के बारे में चर्चा की गई है। तो आपने आज जो है ना थंबनेल जो देखा है, थंबनेल में ऑपरेशन करुणा के बारे में देखा होगा। तो ऑपरेशन करुणा क्या है, करुणा के बारे में आज हम यहाँ पे बात करेंगे। तो आपको पता होगा हाल ही में एक साइक्लोन आया था, एक चक्रवात आया था, और वो चक्रवात आया था जिसका नाम था मोखा।
क्या नाम था, मोका। वो चक्रवात इस बे ऑफ बंगाल में बना और वो म्यांमार में जाके हिट किया और म्यांमार में इससे भारी तबाही हुई है। आपने थंबनेल पर पिक्चर भी देखा होगा, घर के घर उजड़ गए हैं उस चक्रवात की वजह से। तो लोगों को सपोर्ट करने के लिए म्यांमार में INS घड़ियाल जो है, इंडियन नेवल शिप घड़ियाल जो है, ये गया। काफ़ी सारी दवाइयाँ, खाना, ये सारी चीज़ें यहाँ पर लेकर गए हैं, ये आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ठीक है। तो INS घड़ियाल अभी क्या करके गया है, बहुत सारे जो मेडिकल इक्विपमेंट्स हैं, बहुत सारा सामान है, उन सबको लेकर गया है इन लोगों की मदद करने के लिए। और इसको एक ऑपरेशन का नाम दिया गया है ऑपरेशन करुणा, ठीक है। तो INS घड़ियाल क्या है आपसे पूछा जा सकता है, एक मगर क्लास का एम्फीबियस वॉरफेयर वेसल है, एक ऐसा जहाज़ जिसका आप युद्ध में यूज़ कर सकते हो। इंडियन नेवी का ये जहाज़ है, इसको बनाया गया था हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड और साथ ही साथ में गार्डन रीच शिप बिल्डर्स के थ्रू। ये जहाज़ 1997 से ही वर्क कर रहा है इंडियन नेवी के पास में और अभी इसी जहाज़ के माध्यम से ऑपरेशन करुणा को लॉन्च किया गया। तो ऑपरेशन करुणा का मेन मकसद क्या था, म्यांमार के अंदर लोगों को ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस देना, कुछ दवाइयाँ, कुछ सपोर्ट, खाने पीने की चीज़ें, टेंट वगैरह प्रोवाइड करवाना। जो लोग साइक्लोन मोका से बुरी तरह से पीड़ित हो चुके हैं, सॉरी अफेक्ट हो चुके हैं, उन लोगों के लिए यहाँ पर एक ये ऑपरेशन चलाया गया। तो आपसे डायरेक्टली सवाल पूछा जा सकता है, क्योंकि ऐसे कई बार क्वेश्चन पूछे गए हैं। ऑपरेशन ब्लू स्टार के बारे में ऐसे कई सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो ऑपरेशन करुणा क्या है ये आपने ध्यान में रखना है। इसका मेन काम था साइक्लोन से अफेक्टेड जो लोग हैं म्यांमार में उनको सपोर्ट करना। अब ये जो जहाज़ गया है INS घड़ियाल, ये कई सारे food item, tent, medicine, water pump, portable generator, cloth, sanitary, hygiene items, ये सारी चीज़ें लेकर गया है। क्योंकि इंडियन नेवी जो है ना अभी भी यहाँ पर इंश्योर कर रही है कि हम सागर वाला जो इनिशिएटिव है उसको फॉलो करें। अब ये सागर इनिशिएटिव क्या है? यह security and growth for all in the region. India जो है बॉस है इधर इंडियन ओशन में, जितने भी देश हैं, चाहे इधर ओमान हुआ, मालदीव्स हुआ, श्रीलंका हुआ, इधर यहाँ पर म्यांमार हुआ, बांग्लादेश हुआ, यहाँ पर कोई भी दिक्कत आती है तो इंडिया निकल कर आता है। इंडिया यहाँ पर इंश्योर करता है कि हम सागर इनिशिएटिव को फॉलो करें, security and growth for all, यानी इस पर्टिकुलर रीजन में एक सिक्योरिटी मेंटेन रहे और सभी देशों का यहाँ पर ग्रोथ हो। उसी को चीज़ों को यहाँ पर फॉलो करते हुए अभी हमने म्यांमार को सपोर्ट किया है। ठीक है, आगे आते हैं। ना दोस्तों, I hope आप लोगों को बहुत अच्छे से सारे के सारे जो आर्टिकल्स है वो क्लियर हो चुके हैं। नाउ अब हम लोग अपने क्वेश्चंस को डिस्कस करना स्टार्ट करेंगे। मैं क्वेश्चन 1 से बहुत सारे क्वेश्चंस आपको बताना चालू करूंगा। आपने जो भी कुछ सुना इस लेक्चर से उस नॉलेज को यूज़ करो, अपनी कंसंट्रेशन पावर को यूज़ करो, इन क्वेश्चंस का आंसर देना, और लास्ट में मैं आपको एक साथ सभी क्वेश्चंस के आंसर्स भी दे दूंगा। ठीक है, <clears throat> sorry, सबसे पहला जो यहाँ पे क्वेश्चन होने वाला है, consider the following statements with reference to STAR project. जो स्टार प्रोजेक्ट है ना, strengthening teacher learning result for states, ये प्रोजेक्ट इंडिया का प्रोजेक्ट है। इसको लेकर दो स्टेटमेंट से बताओ कौन सा सही है। पहला स्टेटमेंट, ये एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है जिसको लॉन्च किया गया है वर्ल्ड बैंक के पैसों की सहायता से। दूसरा स्टेटमेंट, इस स्कीम को लॉन्च किया जाएगा केवल और केवल नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के लिए, ताकि नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में स्कूल एजुकेशन को इम्प्रूव कर सकें। तो बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है। नीचे ऑप्शन दिए गए हैं, option A 1 only, B 2 only, C दोनों सही हैं, या फिर डी दोनों गलत हैं।
अगले क्वेश्चन पर आते हैं। बहुत ध्यान से चीज़ों को सुनना है और क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है। मैं चाहता हूँ कि आप ज़्यादा से ज़्यादा या फिर सारे क्वेश्चन सही करो, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन बोलता है कौंदनिया वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये कौन से राज्य में स्थित है, कौन से राज्य में लोकेटेड है? रिसेंटली न्यूज़ में थी ना ये। तो option A Karnataka, B Madhya Pradesh, C Odisha या फिर डी आंध्र प्रदेश। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है आपसे पश्मीना सर्टिफिकेशन सेंटर को लेकर दो स्टेटमेंट्स है, बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट, ये जो सेंटर है ये एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल ने कोलेब्रेशन किया है wild life institute of India के साथ में, उसके बाद जाकर यहाँ पर इस सेंटर को बनाया है। सेकेंड स्टेटमेंट बोलता है कि जो पश्मीना सर्टिफिकेशन सेंटर है ना, ये एक वन स्टॉप टेस्टिंग फैसिलिटी है, यानी एक ही जगह है जहाँ पर आप जो पश्मीना प्रोडक्ट्स होते हैं उसको टेस्ट कर सकते हो कि वो जेन्यून है या नहीं है। प्लस वहाँ पे कोई ऐसा तो नहीं है कोई बैंड फाइबर्स का यूज़ कर लिया गया है, तो उसकी प्योरिटी को टेस्ट करने का काम करेगा ये सेंटर। तो बताओ कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? Option A 1 only, B 2 only, C दोनों सही है या फिर डी दोनों गलत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगले क्वेश्चन में पूछा गया कि हाल ही में ऑपरेशन करुणा स्टार्ट किया गया है भारत के थ्रू, ताकि हम कौन से देश को मदद कर सकें, कौन से देश को हम लोग असिस्टेंस प्रोवाइड करवा सकें। तो कौन से देश की मदद करने के लिए ऑपरेशन करुणा को स्टार्ट किया गया है? Option A Syria, B Afghanistan, C Sri Lanka या फिर डी म्यांमार। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगले क्वेश्चन में पूछा गया which one of the following is the best description of Zorawar. जो जोरावर है, रिसेंटली यहाँ पर ये वर्ड बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है, बताओ जोरावर क्या है? ऑप्शन ए, क्या ये एक सरफेस टू एयर मिसाइल है? ऑप्शन बी, क्या ये एक एंटी सबमरीन टॉर्पीडो है? ऑप्शन सी, क्या ये एक इंडियन लाइट टैंक है? या फिर ऑप्शन डी, क्या ये एक सेमी ऑटोमेटिक राइफल है? तो बताओ सही उत्तर, बहुत सरल सा क्वेश्चन है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कॉम्ब जेलीज के बारे में पूछा गया है। कॉम्ब जेली को लेकर दो स्टेटमेंट है, बताओ कौन सा सही है। पहला स्टेटमेंट, जो कॉम्ब जेली है वो लगभग ओशन में, हमारे समुद्र में सभी जगह पर पाई जाती हैं, खासकर समुद्र के अंदर जो सरफेस वाटर है, सतह वाली जगह है, वहाँ पर ये देखने को मिलती हैं। दूसरा, जो कॉम्ब जेलीज है वो कार्निवोरस हैं, है ना, यानी कि ये कीड़े मकोड़े यानी मांस खाने का काम करती है। तो जो कॉम्ब जेलीज है वो छोटे छोटे प्लैंक्टोनिक एनिमल्स को खाती हैं, इस वजह से इनको कार्निवोरस बोला जाता है। तो बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है? Option A 1 only, B 2 only, C दोनों सही हैं या फिर डी दोनों गलत हैं। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व हाल ही में न्यूज़ में देखने को मिला है, बताओ कौन से राज्य में है? Option A Karnataka, B Madhya Pradesh, C Assam या फिर डी राजस्थान। तो बताओ सही उत्तर। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है जो टैंडेम सोलर सेल्स हैं इसको लेकर दो स्टेटमेंट्स है, बताओ कौन सा सही है। पहला स्टेटमेंट, जो ये सोलर सेल्स होते हैं इसमें जो सोलर सेल्स होती है वो एक दूसरे के ऊपर होते हैं, सोलर सेल्स की कई सारी परतें होती हैं और वो एक दूसरे के ऊपर चढ़े हुए होते हैं। दूसरा स्टेटमेंट, जो ये टांडेम सोलर सेल्स हैं ये थोड़े कम एफिशिएंट होते हैं, बाकी जो हमारे नॉर्मल सोलर पैनल्स होते हैं ना इससे थोड़ा कम कारीगर होते हैं, आप कह सकते हो इससे कम इफेक्टिव होते हैं। तो बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है? Option A 1 only, B 2 only, C दोनों सही हैं या फिर डी दोनों गलत हैं।
तो दोस्तों ये थे सारे के सारे हमारे क्वेश्चंस। I hope आप लोगों ने मैक्सिमम क्वेश्चंस को बिल्कुल सही से अटेम्प्ट किया होगा। चलो लास्ट वाले क्वेश्चन से सारे के सारे आंसर्स को देखना स्टार्ट करेंगे। तो आखिरी वाले क्वेश्चन से देखेंगे। यहाँ पे पूछा गया था आपसे टांडेम सोलर सेल्स को लेकर, बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो पहला स्टेटमेंट सही है, दूसरा गलत है, क्योंकि आपको बताया था यहाँ पे कई सारे सोलर सेल्स देखने को मिलेंगे जो कि एक दूसरे के ऊपर रखे जाते हैं। दूसरा स्टेटमेंट गलत है क्योंकि ये जो टैंडेम सोलर सेल्स होता है थोड़ा ज़्यादा एफिशिएंट होता है as compare to the normal solar panels, थोड़ा ज़्यादा बेहतरीन होता है। तो इस वजह से statement one only is the correct answer. अगले क्वेश्चन पूछा गया बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व कौन से राज्य में है, तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, मध्य प्रदेश में आपको ये टाइगर रिजर्व देखने को मिलेगा। अगले क्वेश्चन में पूछा गया था कॉम जलीस को लेकर कि कौन सा स्टेटमेंट सही है, तो यहाँ पे दोनों के दोनों स्टेटमेंट सही है क्योंकि कॉम जलीस हर एक ओशन वाले हिस्से में देखने को मिलेंगी। सरफेस वाटर्स में पानी के अंदर, समुद्र के अंदर सतह पर पाई जाती हैं, प्लस कार्निवोरस हैं, छोटे छोटे जानवरों को खाने का काम करती हैं। तो option number C both 1 and 2 is the correct answer. अगले क्वेश्चन में जोरावर को लेकर पूछा गया, तो जोरावर क्या है, तो बेसिकली यहाँ पर इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, जोरावर एक इंडियन लाइट टैंक है, ध्यान रखना। उसके बाद में अगला क्वेश्चन ऑपरेशन करुणा को लेकर पूछा गया था। ऑपरेशन करुणा जो हाल ही में न्यूज़ में देखने को मिला है, इसने कौन से देश को मदद पहुंचाई है, तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, म्यांमार, क्योंकि म्यांमार में साइक्लोन मोका आया था जिसकी वजह से यहाँ पर जो लोगों को प्रॉब्लम हुई है उस चीज़ को लेकर यहाँ पर ये ऑपरेशन चलाया गया लोगों को सपोर्ट करने के लिए। अगला क्वेश्चन पूछा गया था पश्मीना सर्टिफिकेशन सेंटर को लेकर कौन सा स्टेटमेंट सही है, दोनों के दोनों स्टेटमेंट सही है क्योंकि इस सेंटर को export promotion council for handicrafts ने कोलेब्रेशन किया है wild life institute of India के साथ में, उसके बाद जाके इसको एस्टेब्लिश किया है, ठीक है। दूसरा स्टेटमेंट भी सही है क्योंकि एक लौती जगह है जहां पर पश्मीना वाले जो प्रोडक्ट्स होंगे उनका चेक किया जाएगा, उनकी प्योरिटी चेक की जाएगी कि वहाँ पे कोई बैंड फाइबर्स का तो यूज़ नहीं किया गया है। तो इस वजह से option number C both 1 and 2 is the correct answer. फिर अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया था कौंदनिया वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये कहाँ पर कौन से राज्य में स्थित है, तो सही उत्तर है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश में आपको ये देखने को मिल जाता है। फिर अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था स्टार्स प्रोजेक्ट को लेकर कि बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है। यहाँ पर पहला वाला स्टेटमेंट तो सही है, दूसरा वाला गलत है क्योंकि एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, ठीक है, यहाँ पर केंद्र सरकार राज्य सरकार मिलकर काम कर रही है और वर्ल्ड बैंक पैसों का सपोर्ट यहाँ पे इस स्कीम को इम्प्लीमेंट करने के लिए प्रोवाइड करवा रही है। लेकिन दूसरा स्टेटमेंट गलत है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो ये स्टार्स प्रोजेक्ट है इसको हम लोग नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में लागू नहीं कर रहे हैं। तो कहाँ पे लागू कर रहे हैं, मैंने आपको बताया था कि आपको 6 अलग अलग राज्य देखने को मिलेंगे, हिमाचल प्रदेश, महाराष्ट्र, ओडिशा, राजस्थान, मध्य प्रदेश और केरला। इसमें एक भी नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट नहीं है, इस वजह से हमारा स्टेटमेंट नंबर 2 गलत हो जाता है। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, option number A 1 only is the correct answer. तो दोस्तों ये था हमारा पूरा का पूरा सेशन। I hope आपको मज़ा आ चुका होगा, बहुत कुछ आप लोगों ने इस लेक्चर से सीखा होगा। और कैसा रहा टेस्ट ज़रा नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ, क्या स्कोर आया, प्लस कौन कौन से क्वेश्चन गलत हुए हैं और क्यों गलत हुए हैं। गलत हो गए हैं कोई बात नहीं, कल फिर से मिलेंगे आपके इस वीडियो में और कल फिर से यहाँ पर कंसंट्रेशन के साथ में चीज़ों को सुनना, लास्ट में क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने की कोशिश करना, ठीक है। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।